कुछ नहीं कहना मुझे इसकी जानकारी नहीं है मैं ग्यान नहीं रखता हूँ इस विशे पर इस विशे पर आप जा फिर एड़ी बालों से पूछ लें जा पूछ चौधी लाल सिंग की इडी द्वारा गिरफतारी पर बीजे पी के सांसद जुगल किशोर शर्मा का बयान आया है जुगल किशोर शर्मा चौधी लाल सिंग पर पूछे गए सवाल पर जहां एक तरफ बचते नजर आये तो वही उन्होंने इशारों ही इशारों में ये भी कह डाला कि कोई भी जाच अजनसी किसी भी नेता या व्यक्ति पर बिना सबूतों के आधार पर कोई भी कारवाई नहीं करती है आप इस बयान को सुनेंगे तो आप समझ जाएंगे कि जुगल किशोष शर्मा ना तो सपस्ट तरीके से इस सवाल पर कोई टिपणी करना चाहते हैं और ना ही वो इस सवाल को बिना कुछ कहे छोड़ना चाहते हैं अलकि जुगल किशोष शर्मा बीजेपी की तरफ से पहले सांसद हैं जिन्होंने चौधरी लाल सिंग की गिरफतारी पर कोई किपणी की है इससे पहले रविंदर रैना ने भी मीडिया से बात्चित की थी और उन्होंने कहा था कि चौधरी लाल सिंग मेरे बड़े करीबी है लेकिन जो जांच अजंसी कर रही है हो सकता है कि जांच अजंसी के पास कोई ठोश सबूत हो वहीं बात की जाए चौधरी लाल सिंग के समर्थकों की या फिर चौधरी लाल सिंग के परिवार की बयान जारी किया गया है, एडी ने कहा है कि चौधरी लाल सिंग को एक जमीन को लेकर गडबड़ी किये जाने पर गिरफतार किया गया है, कि चौधरी लाल सिंग ने अपनी पावर का इस्वाल करके और कुछ रोधिय अफिशिल्स को उस peng अस्वक्ट अपने साथ मिला कर आरबी एजुकेशन ट्रस्ट के नाम पर कर्रीब 346 कनाल जमीन को रेजिस्टर कर लिया है जिनका काम है वही जानने या इसका उतर वही लोग दे सकते हैं जो इसमें जिन पर कारवई की जारी है जो कारवई कर रहे हैं आप मानते हैं कि अगर किसी के साथ कोई अजन्सी दुर्बजोग करती है मलों कैसे करती है उसका कोई मतादारी distillえば कुछ चूछ कुछ नहीं कहना मुजे इसकी जानकारी नहीं है मैं ग्यान नहीं रखता हूं इस विशे पर आप फिर इड़ी बालों अभी अलगी रूप देखने को मिल रहा है क्योंकि यहां पर छोगरी लासिंग के समर्थ कह रहे हैं कि दोगरों पर घाट किया है यानि पूरे जम्मू पर देखे इस विशे पर हम आप से बैठ कर चर्चा करेंगे